हेलो दोस्त, मैं आज लेके आया हूँ प्रतिबिंब। इससे पहले मैं पढ़ा दिया था आप लोग प्रकाश का परिवर्तन, और प्रकाश के परिवर्तन के कितने नियम होते हैं भी बता दिया था। प्रकाश के परिवर्तन के मुख्यतः दो नियम होते हैं, एक आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, और एक जो होता है आपतित किरण परावर्तित किरण अभिलंब तीनों एक ही तल में होता है। ये सभी चीज़ मैं बता दिया था। आज मैं शुरू करने वाला प्रतिबिंब। देखिए प्रतिबिंब क्या होता है, तो प्रतिबिंब जो होता है तो एक कह सकते हैं यदि किसी वस्तु, यानी यदि किसी वस्तु को दर्पण के सामने रखते हैं, यदि उस वस्तु की आकृति उस दर्पण में बन जाती है, उस, उसे प्रतिबिंब कहते हैं। देखिए जैसे मान लीजिए कि यदि किसी वस्तु का, किसी वस्तु को मान लीजिए ये वस्तु है और ये दर्पण है, अगर इस वस्तु को इस दर्पण के सामने रखते हैं, अगर इसका प्रतिबिंब इसमें दिखाई दे, इस, इस वस्तु का अगर प्रतिबिंब इस दर्पण में दिखाई दिया, समतल दर्पण में दिखाई दिया, तो कहेंगे वो प्रतिबिंब है। यानी किसी दर्पण के सामने किसी वस्तु को रखते हैं तो उसका प्रतिबिंब उसमें दिखाई देता है, उसे ही हम लोग प्रतिबिंब कहते हैं। प्रतिबिंब दो प्रकार के होते हैं। देखिए प्रतिबिंब दो प्रकार के होते हैं, एक हम कह सकते हैं प्रतिबिंब, एक को कह सकते हैं वास्तविक प्रतिबिंब और एक को कह सकते हैं आभासी प्रतिबिंब। एक कह सकते हैं हम लोग वास्तविक प्रतिबिंब और एक कह सकते हैं आभासी प्रतिबिंब। देखिए वैसा प्रतिबिंब जिसे पर्दे पर हम प्राप्त कर सकते हैं उसे वास्तविक प्रतिबिंब कहते हैं। वैस अगर वास्तविक प्रतिबिंब किसे कहते हैं, डिफाइन कर सकते हैं, तो वैसा प्रतिबिंब जिसे हम लोग पर्दे पर प्राप्त कर सकते हैं उसे वास्तविक प्रतिबिंब कहा जाता है। वास्तविक प्रतिबिंब वस्तु की अपेक्षा हमेशा उल्टा बनता है। वास्तविक प्रतिबिंब वस्तु की अपेक्षा हमेशा उल्टा बनता है। बहुत बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछता है कि वास्तविक प्रतिबिंब कैसा होता है, तो वास्तविक प्रतिबिंब हमेशा उल्टा बनता है। ये हो गया आपका वास्तविक प्रतिबिंब। तो ये समझ गए होंगे। अगर एग्जाम में पूछेगा वास्तविक प्रतिबिंब किसे कहते हैं, इसका प्रकृति कैसा होता है, तो आप कह सकते हैं वास्तविक प्रतिबिंब पर्दे पर प्राप्त किया जाता है, यह प्रतिबिंब वस्तु की अपेक्षा हमेशा उल्टा बनता है, रियल इमेज होता है। और देखिए एक होता है आभासी प्रतिबिंब। आभासी प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता। वैसा प्रतिबिंब जिसे पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता, किया जा सकता है उसे हम लोग आभासी प्रतिबिंब कहते हैं। और मैं बता सकता हूँ आप लोगों को कि आभासी प्रतिबिंब वस्तु का अपेक्षा हमेशा सीधा बनता है और आभासी प्रतिबिंब को टूटी हुई रेखा या बिंदुओं से दर्शाया जाता है, ठीक है, या सूचित किया जाता है। यहाँ देखिए दो नोट है, जो नोट पॉइंट है इसको हम लोग ध्यान से पढ़ेंगे। जैसे नोट नंबर वन है, जैसे वस्तु की दूरी प्रतिबिंब की दूरी आपस में बराबर होता है। वस्तु की दूरी और प्रतिबिंब की दूरी, यानी कि एक तरह से बात कर सकते हैं कि वस्तु की दूरी बराबर होता है प्रतिबिंब की दूरी। यानी आप कह सकते हैं कि ये मैं ये हो गया दर्पण, मान लीजिए बीच में यदि ये दर्प, ये बीच में कोई दर्पण है, तो यदि ये ये दोनों प्रतिबिंब, मान लीजिए वस्तु है, इसका प्रतिबिंब बनने वाला है, ये बीच में दर्पण है, तो अगर इसका यहाँ पे मतलब रख रहा हूँ मैं वस्तु को, तो प्रतिबिंब यहीं पर रहेगा, और इसको इतना हटाऊंगा ये भी हटेगा। यानी कि एक तरह से हम बात कर सकते हैं जितना दूरी दर्पण से वस्तु का होगा उतना ही दूरी दर्पण से प्रतिबिंब का होगा। तो हम कह सकते हैं दर्पण वस्तु की दूरी बराबर प्रतिबिंब की दूरी कह सकते हैं। एक खास बात और है इसमें जो मैं कह सकता हूँ कि समतल दर्पण के सामने यदि कोई भी वस्तु समतल दर्पण के आगे वस्तु जितना हम आगे रखेंगे उसका प्रतिबिंब उतना ही पीछे बनेगा। एग्जाम में पूछेगा समतल दर्पण में वस्तु जितना ही आगे रखते हैं उसका प्रतिबिंब उतना ही पीछे बनता है। जैसे सपोज डेट मान लीजिए कि अगर आपसे हम कहें कि ये दो मीटर पर अगर वस्तु रखा गया है तो प्रतिबिंब भी कितना मीटर बनेगा, दो मीटर। अगर इसको घसका दिया जाए, अगर इसको रख दिया चार मीटर पर, तो ये भी हो जाएगा कितना मीटर पे, चार मीटर पे। I hope कि आपको समझ में आया होगा। अगर आपसे कभी पूछे प्रतिबिंब क्या है तो आप कह सकते हैं कि दर्पण के सामने यदि कोई वस्तु रखा गया हो, उस वस्तु का प्रतिबिंब यानी उस वस्तु का आकृति उस दर्पण में बन जाए, उस आकृति को हम लोग प्रतिबिंब कहते हैं। प्रतिबिंब दो प्रकार के होते हैं, वास्तविक प्रतिबिंब और एक आभासी प्रतिबिंब। वास्तविक प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त कर सकते हैं, परंतु आभासी प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते हैं। वास्तविक प्रतिबिंब वस्तु की अपेक्षा हमेशा उल्टा बनता है, परंतु आभासी प्रतिबिंब वस्तु की अपेक्षा हमेशा सीधा बनता है। इसे टूटी हुई रेखा दिखाया जाता है, इसे स्ट्रेट रेखा दिखा सकते हैं। जितना दूरी देखिए दर्पण से जितना दूर पर हम लोग वस्तु रखेंगे प्रतिबिंब भी उतना ही दूरी पर बनेगा। दूसरा पॉइंट कि दर्प, समतल दर्पण के आ, जितना ही आगे हम वस्तु रखेंगे प्रतिबिंब उतना ही पीछे बनेगा। अब क्वेश्चन यहाँ से क्या क्या पूछेगा, एक तो क्वेश्चन बहुत ही बार पूछता है कि वास्तविक प्रतिबिंब और आभासी प्रतिबिंब में अंतर लिखिए, आप लिख सकते हैं। दूसरा पूछेगा वास्तविक प्रतिबिंब किसे कहते हैं तथा इसका प्रकृति कैसा होता है। अगर पूछेगा आभासी प्रतिबिंब किसे कहते हैं, इसका प्रकृति कैसा होता है। ये तीन क्वेश्चन यहाँ से, या तो पूछ देगा प्रतिबिंब किसे कहते हैं, कितने प्रकार के होते हैं। आई होप कि आपको एकदम कंप्लीटली समझ में आ गया होगा। अब हम लोग आते हैं इसके आगे वाला टॉपिक में, दर्पण, और देखते हैं कि दर्पण क्या होता है और दर्पण कितने प्रकार के होते हैं। चलिए अब हम लोग दर्पण के बारे में देखते हैं। दर्पण क्या होता है, देखिए कि चिकने पारदर्शी सतह पे अगर हम एक पर सतह पे कलई कर दें या पेंट कर दें उसे हम दर्पण कहते हैं। यानी किसी मान लीजिए चिकने पारदर्शी पदार्थ पे एक परत पे अगर हम लोग पेंट मार दें तो दर्पण कहलाता है, मिरर। देखिए मिरर दो प्रकार के होते हैं, दर्पण दो प्रकार के, एक होते हैं समतल दर्पण और एक होते हैं गोलीय दर्पण। देखिए समतल दर्पण क्या होता है, किसी देखिए किसी सतह पर एक तरफ हम बताएंगे, अगर किसी एक ही कांच पारदर्शी माध्यम पर एक तरफ पे हम अगर पेंट मार देते हैं उसे दर्पण कहते हैं। दर्पण क्या होता है, ऐसा दर्पण जिनका परावर्तक पृष्ठ समतल हो उसे समतल दर्पण कहा जाता है। इसकी विशेषता बहुत बार यहाँ पूछता है कि समतल दर्पण की विशेषता क्या होता है। देखिए पहला विशेषता, समतल दर्पण की विशेषता में पहला है प्रतिबिंब हमेशा दर्पण के पीछे बनता है, यानी कि हम अभी आगे, आगे ही बताया प्रतिबिंब हमेशा दर्पण के पीछे बनता है, ठीक है। दूसरा पॉइंट, प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर होता है, यानी कि समतल दर्पण में जब हम देखेंगे तो ये जितना बड़ा मार्कर है अगर इसका प्रतिबिंब भी उतना ही बड़ा बनेगा, यानी कि समतल दर्पण में प्रतिबिंब का आकार और वस्तु का आकार एकदम सेम बराबर होता है और प्रतिबिंब आकार का वस्तु का आकार एकदम सेम होता है, हमेशा सीधा बनता है। प्रतिबिंब का आकार समतल में हमेशा सीधा बनता है पर पार्श्विक रूप से उल्टा बनता है, ठीक है। दो तीन पॉइंट और कि जितना समतल में जितना ही वस्तु को हम आगे रखेंगे प्रतिबिंब दर्पण के उतना ही पीछे बनेगा, ये विशेषता हो गया। अब सिंह पूछेगा कि समतल दर्पण की विशेषता बताइए, ठीक है, या पूछेगा समतल दर्पण क्या है, इसका विशेषता बताइए। आप कह सकते हैं समतल दर्पण जिनका परावर्तक सतह समतल हो उसे समतल दर्पण कहा जाता है। समतल दर्पण की विशेषताएं निम्नलिखित होते हैं। जैसे मान लीजिए समतल दर्पण की विशेषता है, देखिए प्रतिबिंब हमेशा दर्पण के पीछे बनता है। दूसरा पॉइंट, प्रतिबिंब हम प्रतिबिंब का आकार वस्तु का आकार बराबर होता है, प्रतिबिंब समतल में हमेशा सीधा बनता है, पार्श्विक रूप से उल्टा बनेगा, और प्रतिबिंब जितना ही वस्तु जितना ही दर्पण के आगे रखेंगे प्रतिबिंब उतना ही पीछे बनेगा। अब हम लोग आते हैं गोलीय दर्पण। देखिए दर्पण को दो भागों में बांटा गया, समतल दर्पण और गोलीय दर्पण। अब गोलीय दर्पण को दो भागों में बांट दिया गया। देखिए गोलीय दर्पण जिसका परावर्तक पृष्ठ एक गोलीय हो, गोलीय दर्पण एक भाग होता है उसे गोलीय दर्पण कहा जाता है। तो गोलीय दर्पण मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं अवतल दर्पण और एक होते हैं उत्तल दर्पण। इस समतल दर्पण हो गया। जितना आपको ये पढ़ाई जितना आपको पढ़ा रहे हैं ये टोटली चीज आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं पीडीएफ बना के डाल दिया हूँ, आप यहाँ पे पढ़िए, वहाँ से डाउनलोड करके अपने नोट्स को तैयार कर लीजिए। ठीक है, मैं सभी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया हूँ, हर एक वीडियो को जितना फिजिक्स का लेसन वन में पढ़ा रहा हूँ सभी के बॉक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका पीडीएफ का लिंक है। और आज ये गोलीय दर्पण क्या होता है, दो भागों में बांटा गया है, एक होता है अवतल दर्पण, एक होता है उत्तल दर्पण। इसको भी परिभाषित कर सकते हैं, अवतल दर्पण क्या होता है, उत्तल। देखिए गोलीय दर्पण का एक दोनों भाग होता है, टुकड़ा होता है, अवतल और उत्तल, जिसके धंसे हुए भाग से प्रकाश का परावर्तन हो, जिसके धंसे हुए भाग से प्रकाश का परावर्तन हो उसे हम लोग अवतल दर्पण कहते हैं। जिसके धंसे हुए भाग से प्रकाश का परावर्तन हो उसे अवतल दर्पण कहते हैं। जब हम लोग किसी मुख्य अक्ष के समांतर खींचेंगे तो फोकस पे कट जाएगा। अगर याद रखिए एक और परिभाषा इसका दे सकते हैं, जिसके उभरे हुए भाग पर कलई या पेंट किया गया हो उसे अवतल दर्पण कहा जाता है। दो पॉइंट क्लियर। आपसे उत्तल पूछेगा तो उत्तल में यही कह सकते जिसके उठे हुए भाग या उभरे हुए भाग से प्रकाश का परावर्तन हो उसे उत्तल दर्पण कहा जाता है। दूसरा पॉइंट कह सकते हैं जिसके धंसे हुए भाग पर प्रकाश, जिसके धंसे हुए भाग पर कलई किया गया हो या पेंट किया गया हो उसे हम उत्तल दर्पण कहते हैं। यानी इसका मान लीजिए कि अगर प्रकाश सीधा जाए मुख्य समांतर, ये प्रकाश निकल जाएगा ऐसे, ये हो जाएगा ऐसे, ये आपका अभिलंब हो गया, इधर होता है इसका एफ कटता हुआ प्रतीत होगा, ये सी हो गया आपका। इधर अगर बात करें तो इसके बीच में ये, ये वाला आपका सी हो जाएगा, ये आपका एफ हो जाएगा। तो ये होता है आपका। अगर आपसे एग्जाम में कभी पूछते कि अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण में क्या अंतर है, तो देखिए अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण का उपयोग अलग है, पर अंतर इसमें ये अलग अलग है। हम कह सकते हैं कि अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण निम्नलिखित अंतर है, जिसके उभरे हुए भाग से प्रकाश का परावर्तन हो उसे उत्तल दर्पण कहा जाता है, जिसके धंसे हुए भाग से प्रकाश का परावर्तन हो उसे अवतल दर्पण कहा जाता है, जिसके उठे हुए भाग पर पेंट किया गया हो या कलई किया गया हो उसे अवतल दर्पण कहा जाता है, जिसके धंसे हुए भाग पर पेंट किया गया हो या कलई किया गया हो उसे उत्तल दर्पण कहा जाता है। ये होता है आपका निम्नलिखित अंतर। और इसके आगे हम लोग देखेंगे अब अवतल दर्पण का उपयोग, उत्तल दर्पण का उपयोग, प्रतिबिंब कहाँ रखेंगे तो कहाँ बनेगा। कल हम लोग सिद्ध करेंगे एफ बराबर आर बाई टू क्या होता है, अवतल दर्पण के लिए सिद्ध करेंगे और उत्तल दर्पण के लिए भी सिद्ध करेंगे, दोनों के लिए सिद्ध करेंगे। थैंक यू वेरी मच, आज के लिए इतना काफ़ी है। और अगले क्लास में मैं लेके आऊँगा एफ बराबर आर बाई टू और अवतल में भी उत्तल में भी।